वन नेशन वन इलेक्शन, दोस्तों ये जो कॉन्सेप्ट है ये पिछले कुछ महीनों के अंदर बहुत बहुत बार डिस्कस किया गया है। डेफिनेटली एक काफ़ी अच्छा रिफॉर्म हो सकता है अगर इसको अच्छे से इंप्लीमेंट किया जाए, एंड काफ़ी इसके पॉजिटिव्स भी हमें देखने को मिलते हैं ऑन पेपर, पर रियल लाइफ में इंप्लीमेंटेशन कैसा होगा that is a separate thing. पर अगर हम बात करें देखो इंडियन पॉलिटिक्स की, तो इंडियन पॉलिटिक्स के अंदर आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं जो क्वेश्चन मार्क करती हैं कि क्या वन नेशन वन इलेक्शन के अलावा भी हमें कुछ बदलाव लाने होंगे अपने लॉज के अंदर। जैसे फॉर एग्जांपल अभी हिमाचल के अंदर कुछ इशू चल रहा है, वहाँ की सरकार के शायद पास मेजॉरिटी नहीं है। इसी तरह के केसेस हमने पिछले महीनों के अंदर आपके मध्य प्रदेश के अंदर पिछले सालों के अंदर देखने को मिले, उससे पहले कर्नाटका के अंदर, झारखंड के अंदर, बिहार के अंदर, महाराष्ट्र के अंदर, बहुत सारी स्टेट्स के अंदर अलग अलग तरह की इंस्टेबिलिटी देखने को मिली, जहां पर बहुत सारे एमएलएज ने अपनी अंतरात्मा की बात सुनी एंड दूसरी पार्टी में जाके मिल गए, ठीक है ना। इसके पहले रिजॉर्ट पॉलिटिक्स भी आजकल बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो चुकी है, जहां एमएलएज को रिजॉर्ट्स के अंदर डाल दिया जाता है। तो ऐसे टाइम के ऊपर क्या one nation one election right measure रहेगा, या फिर हमें अपने जो लॉज हैं स्पेशली एंटी डिफेक्शन लॉ, उसके अंदर बदलाव की कुछ बहुत बड़ी ज़रूरत है। आपके जो भी विचार होंगे इसके रिगार्डिंग वो डेफिनेटली मुझे आप नीचे कमेंट्स में बता सकते हो। दोस्तों डेट है आज की 29 फरवरी 2024 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज़ डिस्कशन के अंदर। चलिए स्टार्ट करते हैं नेशनल साइंस डे से। कल दोस्तों 28 फरवरी था और दरअसल में ना हम हर साल 28 फरवरी को नेशनल साइंस डे इस रूप के अंदर मनाया जाता है। दरअसल में 28 फरवरी 1928 को जो सीवी रमन जी थे उनके द्वारा रमन इफेक्ट को डिस्कवर किया गया था। अब क्योंकि इन्होंने उस दिन को रमन इफेक्ट डिस्कवर किया था तो इसलिए हम उस दिन को नेशनल साइंस डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। थोड़ा सा ना चलो डिस्कस करते हैं कि आखिर ये रमन इफेक्ट है क्या। सुना हमने बहुत बार है पर कभी ऐसा सर याद नहीं रहा, कोई बात नहीं, आज याद रह जाएगा। देखो पहले जब हम बात करते हैं ना, जैसे हमारी मान लो होती है व्हाइट लाइट, राइट। अब ये व्हाइट लाइट ना जैसे मान लो प्रिज्म के थ्रू हो रही है, तो यहाँ पर ये अलग अलग सेवन डिफरेंट कलर्स के अंदर हमें देखने को मिल जाती है, जहां पर आपका violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, इस तरह से आप जानते हो विबग्योर आपको देखने को मिल जाता है। अब विबग्योर की अगर मैं बात करता हूँ ना, तो आप जानते होंगे कि अगर मैं बात करता हूँ रेड लाइट की, तो रेड लाइट का जो वेवलेंथ होती है वो मैक्सिमम होती है और आपकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो सबसे कम होती है। ऐसे ही जैसे जैसे आप नीचे की तरफ मूव करते रहते हो तो आपका जो वायलेट होता है इसका वेवलेंथ सबसे कम होता है और फ्रीक्वेंसी इसकी हाईएस्ट होती है। ये सारी बातें आप जानते होंगे कि कलर्स का अलग अलग चीज़ें देखने को मिलती हैं। अब जैसे ना जो हमारे सीवी रमन जी हैं, ये भी ना एक दिन ऐसे ही मेडिटेरियन सी के ऊपर जा रहे थे शिप के अंदर, तो वहां पर भी ना इन्होंने नोटिस किया कि यार पानी का रंग काफी ब्लूइश टाइप्स है, ठीक है, जैसे कहते हैं ना ब्लू है पानी पानी, तो उसी तरह का रंग यहाँ पे देखने को मिला। अब इन्होंने सोचा यार ऐसा है क्यों, बहुत सारे उस टाइप के ऊपर कह रहे थे कि यार ये रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट की वजह से है, पर रमन जी उतना सेटिस्फाई नहीं हो पाए। तो इन्होंने थोड़ा सा इसके ऊपर फर्दर रिसर्च वर्क किया और इन्होंने एक्चुअल में नोटिस किया कि जब हम बात करते हैं लाइट की स्कैटरिंग की, उसके पीछे ना मान लीजिए आपका कोई यहाँ पे मॉलिक्यूल है, ठीक है, और यहाँ पर आपकी कुछ लाइट है जो कि इंसिडेंट है उसके ऊपर। अब जब ये लाइट इसके साथ टकराएगी इस मॉलिक्यूल के साथ, तो मॉलिक्यूल के साथ उस लाइट के टकराने के बाद उसके अंदर हो सकता है कुछ चेंजेस आ जाए। यानी कि कहने का मतलब क्या, मान लो इस लाइट की कुछ एनर्जी थी E1 जिसको मैंने बोल दिया, और बाद में जो आपकी लाइट आई उसकी भी तो कुछ एनर्जी हुई, मान लो ई एल बोल दिया उसने आपको। तो अगर तो मान लो E one is equal to E L है, यानी कि स्टार्टिंग की जो इंसिडेंट लाइट थी और इस पर्टिकुलर आपके मॉलिक्यूल के साथ स्ट्राइक होने के बाद जो लाइट स्कैटर हुई, अगर उनकी एनर्जी, उनकी वेवलेंथ, उनकी फ्रीक्वेंसी सेम है, तो ऐसी चीज को हम बोलते हैं इलास्टिक, एंड इसी चीज को बोला जाता है रेलिक स्कैटरिंग। ध्यान रखना, रमन स्कैटरिंग नहीं बोलते, इसको बोलते हैं रेलिक स्कैटरिंग। ये तो होती है नॉर्मल केस कि इंसिडेंट लाइट और आपकी स्कैटर्ड लाइट की एनर्जी और फ्रीक्वेंसी ये सब सेम हुई। पर रमन जी ने नोट किया कि हर जगह ऐसा हमें नहीं देखने को मिलता। जब हमारी इंसिडेंट लाइट आपके मॉलिक्यूल के साथ टकराती है ना, तो कई बार ऐसा भी देखने को मिलता है कि वहां पर उसकी एनर्जी कम हो जाती है, कई बार ऑन द अदर हैंड इसका उल्टा भी देखने को मिलता है, यानी कि एनर्जी में बदलाव देखने को मिलता है as compare to the incident light. इसी बात को बोलते हैं क्या, Raman effect. Do you get the point? इसी चीज को आप रमन स्कैटरिंग के नाम से भी जानते हो। तो ये कुछ फर्क है और इसी चीज को बोला जाता है आपकी इन इलास्टिक, ठीक है। इलास्टिक के अंदर तो ये था कि आपकी जो इंसिडेंट थी और आपकी जो स्कैटर्ड थी उनकी एनर्जी, फ्रीक्वेंसी, वेवलेंथ वो सेम थी, पर इन इलास्टिक के अंदर क्या होता है, उसके अंदर कुछ चेंजेस देखने को मिलते हैं जिसको हम रमन इफेक्ट के नाम से जानते हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर इसमें इतनी कौन सी बड़ी बात है। देखो बड़ी बात है एक्चुअल में, आप इस बात को समझो, जब हम बात करते हैं ना अलग अलग मॉलिक्यूल्स की, कोई भी आप मॉलिक्यूल मान लो, ठीक है ना, यहाँ पर आप अलग अलग मॉलिक्यूल्स की अलग अलग आप वेव नंबर्स देख पाओगे। तो एक्चुअल में ना हमें रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी के माध्यम से ये पता लग जाता है कि कौन से केमिकल किस चीज के अंदर क्या प्रेजेंट है। इनफैक्ट मेडिसिन के अंदर हम उस चीज को देख पाओगे कि कौन सी चीज अवेलेबल होनी चाहिए ताकि हमारे जो कैंसरस सेल्स हैं हम उनको टैकल कर पाएं। तो इस तरह से केमिकल एनालिसिस के अंदर, आपके मेडिसिन के अंदर एंड बहुत सारे अलग-अलग तरीके के अंदर यहाँ पर आप रमन स्कैटरिंग को यूज कर सकते हो, क्योंकि उनकी वेवलेंथ उस हिसाब से वेरी करती रहती है। तो ये कुछ पॉइंटर्स थे जो आपको रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी और रमन इफेक्ट के बारे में जानने चाहिए थे। थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं। देखो इनका जन्म 7 नवंबर 1888 को तमिलनाडु के अंदर हुआ था। रमन इफेक्ट के लिए देखो इनको 1928 के अंदर इसने डिस्कवर किया था इन्होंने, और 1930 के अंदर फिर इनको यहाँ पे नोबेल प्राइज यहाँ पे मिल गया था। बाकी इसके अलावा और भी बहुत सारे काम किए, जैसे मैंने आपको बताया रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी हो गया, बाकी फोटॉन्स के ऊपर उनके स्पिन के फोटॉन्स को फोटॉन्स के स्पिन को डिस्कवर किया गया यहाँ पे, एक्सरेज के ऊपर इन्होंने यहाँ पे काम किया एंड साथ ही साथ डिफ्रैक्शन फिनोमेना की इन्होंने एक्सप्लेनेशन दी, जिसको रमन नाथ थ्योरी के नाम से हम जानते हैं। एक्चुअल में इन्होंने ना आपके अलग अलग म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स के साथ भी काम किया और वहाँ पर अकूस्टिक वेव्स का यहाँ पे अल्ट्रासोनिक एंड हाइपरसोनिक फ्रिक्वेंसीज को यहाँ पे इन्होंने यूज़ किया था। तो इस तरह से आप नोटिस कर पाओगे कि इन्होंने इनका जो कॉन्ट्रीब्यूशन है अपने आप में बहुत ही बड़ा है। भारत रत्न भी इनको यहाँ पे मिला था 1954 के अंदर। बाकी इसके अलावा 1998 के अंदर American Chemical Society and Indian Association for Cultivation of Science, इन्होंने भी इनकी डिस्कवरी को बहुत ही एक्नॉलेज किया था। तो ये कुछ बातें थी रमन इफेक्ट के बारे में। आई होप ये चीज़ें आपको समझ आई होंगी। नेक्स्ट चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, that is Agalega island. Sir ये क्या बात हुई, अब ये क्या टॉपिक है? देखो एक्चुअली यहाँ पे ना आपको मैपिंग पर्सपेक्टिव से इसको समझना जरूरी है। जब मैं बात करता हूँ ना इंडियन ओशन की, ये थोड़ा यहाँ पे फोकस करना है इस वाले एरिया के ऊपर, तो यहाँ पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट जगहें देखनी है। जैसे फॉर एग्जांपल ये है आपका सेशल्स, ये ब्लैक वाला देखते रहना, ठीक है। यहाँ पर इसके नीचे आपको अजम्पशन आइलैंड देखने को मिल जाएगा, यहीं आपको मेडागास्कर है और यहीं इसके साथ में आपको ये रहा आपका अगालेगा आइलैंड। दरअसल में जब मैं बात करता हूँ ना कौन सी कंट्री की, सर जब मैं बात करता हूँ मॉरिशियस की, तो मॉरिशियस के अंदर आता है आपका अगालेगा आइलैंड। यहाँ पर हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी और साथ ही साथ उनके जो मॉरिशियन के, अ, मॉरिशस के काउंटर पार्ट हैं प्रविंद जगन्नाथ जी, ये यहाँ पर एक नई एयर स्ट्रिप को इनॉग्रेट करने जा रहे हैं। देखो दरअसल में हो क्या रहा है ना, इंडियन ओशन अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट एरिया बनता जा रहा है। चाइना भी यहाँ पर अपनी स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स थ्योरी के माध्यम से, उनकी स्ट्रेटजी के माध्यम से यहाँ पर, आ, अपने डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ कह लो या फिर इस एरिया को एक्वायर करने की कोशिश कर रहा है। तो इंडिया के लिए भी इंपॉर्टेंट बन जाता है कि अगर हमें चाइनीज इन्फ्लुएंस को काउंटर करना है इंडियन ओशन के अंदर, तो हमारे भी, भी कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट प्रेजेंस होनी चाहिए। एंड ये अगालेगा आइलैंड के ऊपर इस तरह की हमारे एयर स्ट्रिप बनाना, डॉकिंग फैसिलिटी को बनाना, ये इंडिया के लिए फायदेमंद होगा। तो अगालेगा आइलैंड ही नहीं, इसके अलावा अगर आप नोटिस करोगे यहाँ पर आपका अजम्पशन आइलैंड हो गया, तो वहाँ पर भी हमने सेशल्स के साथ एमओयू साइन किया है, वहाँ पर भी एयर स्ट्रिप बनेगी। उसी तरह से अगर हम बात करें मेडागास्कर के अंदर इंडिया की लिसनिंग पोस्ट देखने को मिल जाएगी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स हैं जो कि हम यहाँ पर इंडियन ओशन के अंदर कर रहे हैं। बाकी मैंने आपको बता ही दिया, वेस्टर्न इंडियन ओशन के अंदर आपको ये देखने को मिल जाएंगे आइलैंड्स। यहाँ पे डिवाइडेड हैं north island and south island के अंदर, एंड यहाँ पर जो सेटलमेंट्स हैं उनको कुछ नाम आप यहाँ पे पढ़ भी सकते हो, ठीक है ना। इसकी बेनिफिट्स यही होंगे कि इंडिया की इन्फ्लुएंस बढ़ेगी, चाइना की जो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल स्ट्रेटजी है उसको हम काउंटर कर पाएंगे, इंडिया की ट्रेड सिक्योरिटी के अंदर आपको ये हेल्प करेगा, एंड हमारी कनेक्टिविटी के लिए भी और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस भी इसकी डेफिनेटली यहाँ पे हमें देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ अगर हमारा सागर इनिशिएटिव की बात करें, security and growth for all in the region, India का जो फोकस है ना सागर इनिशिएटिव का, उसके साथ भी ये बिल्कुल अलाइन करता है एंड हमारी यहाँ पे कॉपरेशन इसके साथ इंक्रीज हो जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, that is Belgium recognises ecocide as a क्राइम। अब मुझे ये बताओ ये इकोसाइड क्या होता है? आप लोगों ने देखो साइड का मतलब तो आप जानते होंगे, ठीक है, जैसे होमिसाइड बोलते हैं, सुसाइड बोलते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर इकोसाइड क्या हो जाएगा? इकोसाइड का मतलब हो जाएगा अगर हमने मान लो इकोसिस्टम की जो डिस्ट्रक्शन करी उसको बोलते हैं इकोसाइड। कहने का अर्थ क्या, मान लो आप जानबूझकर, जिसका आपका इंपैक्ट भी पता है कि डिफॉरेस्टेशन कर रहे हो, एयर पोल्यूशन आप कर रहे हो, या फिर कहने का अर्थ मेरा सिंपल इतना है, अगर आप इकोसिस्टम को बहुत ही सब्सटेंशियली डिग्रेड कर रहे हो, उसकी डिस्ट्रक्शन कर रहे हो, जबकि आपको जानकारी भी है कि कहीं ना कहीं इससे लॉन्ग टर्म या नेगेटिव इंपैक्ट आपके एनवायरनमेंट के ऊपर आएगा, इस चीज को बोला जाता है इकोसाइड। यानी कि अपने घर को मारना, अपने एनवायरनमेंट को मारना इज इकोसाइड। तो अभी हुआ क्या है, जो बेल्जियम है वो पहली यूरोपियन यूनियन कंट्री बन गई है जिसने इकोसाइड को national as well as international crime declare कर दिया गया है। ध्यान रखना, मैंने ये बोला ये पहली यूरोपियन यूनियन कंट्री बनी है, ऐसा नहीं कहा कि दुनिया की पहली कंट्री बनी है, नहीं, उससे पहले भी बहुत सारी कंट्रीज ने ऑलरेडी यहाँ पे इकोसाइड लॉ है, पर ईयू के अंदर ये आपकी जो बेल्जियम है ये इकोसाइड पहली कंट्री बनी है। तो इकोसाइड का मतलब आपको पता होना चाहिए एंड इकोसाइड कहाँ पर, अ, बैंड है, मतलब बेसिकली एक तरह से लॉ वहां पे एग्जिस्ट करता है, ये पॉइंटर्स आपको जानने चाहिए। नेक्स्ट चलते हैं, Africa club launched at thirty seventh AU summit, African Union. पिछले दिनों के अंदर मैंने जब आपको ना इथियोपिया के अंदर आपके साथ डिस्कशन किया था, तब मैंने आपको एडिस अबाबा की लोकेशन भी बताई थी। तो एडिस अबाबा आप जानोगे कि ये इथियोपिया के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। अभी रिसेंटली एयू समिट यहाँ पे हुआ एंड इवन जब हमने जी ट्वेंटी डिस्कस किया था ना, तो जी ट्वेंटी के अंदर भी मैंने आपको बताया था कि एक नई ग्रुपिंग जो ऐड हुई है, रिसेंट एडिशन है, वो कौन सा था, एयू, अफ्रीकन यूनियन। आप जानते होंगे अफ्रीकन यूनियन के अंदर लगभग आपको 55 कंट्रीज आपको देखने को मिल जाएंगी। इसको लॉन्च किया गया था 2002 के अंदर as a successor to organisation of African Unity, ठीक है, जो कि डरबन के अंदर था। पर ये कॉन्टिनेंटल बॉडी है जिसके आपको एडिस अबाबा के अंदर आज के समय के ऊपर आपको हेडक्वार्टर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। फोकस इसका यही रहता है कि अफ्रीका के अंदर कैसे शांति एस्टेब्लिश करें, कैसे आपस में इकोनॉमिकली इंटीग्रेट हो पूरा कॉन्टिनेंट, ये फोकस इसका यहाँ पर देखने को मिल जाता है अफ्रीकन यूनियन का, ठीक है। अभी यहाँ पे इनकी मीटिंग हुई ना, उसके अंदर कुछ काफी सारी इंपॉर्टेंट चर्चाएं हुई देखो, और उसके अंदर जो इंपॉर्टेंट एक चर्चा थी वो देखने को मिली अफ्रीका क्लब के लॉन्च के अंदर। तो आप लोग सोचेंगे सर ये अफ्रीका क्लब क्या है? देखो आप एक बात नोटिस करो, जैसे दुनिया भर में ना हमें कुछ इंपॉर्टेंट बैंक्स देखने को मिलते हैं, development bank, world bank, IMF, इस तरह के। अब यहाँ पर हमारा फोकस ये है कि अफ्रीका के बिना जो मल्टीलैटरल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, जैसे अफ्रीका का खुद का एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक है, अफ्रीका का खुद का ट्रेड एंड डेवलपमेंट बैंक है, अफ्रीकन फाइनेंस कॉर्पोरेशन है, अफ्रीकन रीअश्योरेंस कॉर्पोरेशन है, इस तरह से जो अलग-अलग आपके, अ, जो, अ, डेवलपमेंट आपके इंस्टीट्यूशंस आपको देखने को मिल जाएंगे, उनके द्वारा इस अफ्रीका क्लब को लॉन्च किया गया है ताकि ये अफ्रीकन क्लब के जो मेंबर्स हैं, ठीक है, उसके माध्यम से जो ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम है उसके साथ हम अफ्रीका को अलाइन कर पाएँ। यानी कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स इनको अचीव करने हैं, अफ्रीका की कोशिश है 2063 तक उनका क्या फोकस होना चाहिए, वहां पर भी ना इस तरह के African multinational multilateral financial institutions के माध्यम से हम वो चीज़ें सारी कर पाएँ। तो यानी कि अफ्रीका क्लब क्या हो गया, एक अलायंस हो गया अफ्रीकन मल्टीलैटरल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का। इसके साथ ही साथ पैन अफ्रीकन मॉनेटरी यूनियन यहाँ पे, ठीक है ना, बेसिकली एक्चुअली नोटिस करो आप, होता क्या है ना कि ये सारी जो इकोनॉमिक्स की बातें हो रही हैं वो इसलिए हो रही हैं क्योंकि अगर हम बात करते हैं क्लाइमेट चेंज की, तो क्लाइमेट चेंज के लिए अफ्रीकन कॉन्टिनेंट सबसे कम रिस्पॉन्सिबल है, पर कहीं ना कहीं सबसे ज़्यादा जो नेगेटिव इंपैक्ट आ रहा है वो भी शायद अफ्रीका के ऊपर ही आ रहा है। तो ऐसी चीज़ों को देखते हुए ना अफ्रीका को भी रेडी रहना पड़ेगा ताकि कुछ भी हर्डल्स आएंगी उसको वो अकॉर्डिंगली टैकल कर पाए। तो ये सारे इंस्टीट्यूशंस को सेटअप करना, ठीक है, ग्रांट्स वगैरह लेना, ये सारे उसी के डायरेक्शन में वर्क करते हैं। तो मल्टीलैटरल डेवलपमेंट बैंक्स का रिफॉर्म जैसे फंडिंग हो गया, आपके वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ, ये भी यहाँ पे फोकस किया गया। इसके अलावा एसडीआर जो आईएमएफ के होते हैं, स्पेशल ड्राइंग राइट्स, उनको अफ्रीकन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को रीचैनल करना and African voice and power increase करना, ये सारा फोकस यहाँ पे इस अफ्रीकन आपकी जो एयू समिट था थर्टी सेवेंथ, उसके अंदर हमें यहाँ पे देखने को मिला है। टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, is ten thousand genome project. देखो दरअसल में डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा ये अनाउंस कर दिया गया है कि आपका जो दस हज़ार जीनोम प्रोजेक्ट था ये कंप्लीट हो चुका है। दरअसल में मैं आपको बताता हूँ, एक्चुअली फोकस ये था कि दस हज़ार ऐसे इंडिविजुअल्स का हम यहाँ पर ना जीनोम सीक्वेंसिंग करें, उनका डेटा को एनालिसिस करें, जिसके बेसिस के ऊपर एक कंप्लीट डेटाबेस बन जाए जो हमारे इंडियन पॉपुलेशन के बारे में बताता हो, उनके अलग-अलग जेनेटिक वेरिएशंस के बारे में बताता हो। समझ नहीं आया? कोई बात नहीं, मैं आपको समझा देता हूँ। देखो जब हम बात करते हैं ना हमारे, आप जानते हो सेल्स वगैरह की, न्यूक्लियस वगैरह की आप बात करते हो, आप वहां पर आपको डीएनए देखने को मिल जाता है, ठीक है, और डीएनए के अंदर आप जानते हो कि हमारी पूरी इंफॉर्मेशन स्टोर्ड रहती है, जेनेटिक इंफॉर्मेशन। जैसे आपको जानते होंगे जी एटीसीजी के बारे में, ठीक है, आप लोग न्यूक्लियोटाइड बेसिस एटीसीजी यानी कि एडिनाइन, थाइमाइन, गुनाइन और साइटोसाइन, इनके बारे में आप जानते होंगे एटीसीजी के बारे में। इनका जो भी आपका स्ट्रक्चर होता है, जिस तरह से अरेंज रहते हैं, उसके हिसाब से हमारी इंफॉर्मेशन हमें देखने को मिल जाती है, ठीक है। आप जानते होंगे इस तरह से जो डबल हेलिकल स्ट्रक्चर होता है आपका डीएनए का, उसके अंदर ही ऐसे अरेंज रहते हैं ए टी सी जी इस तरह से, राइट। अब इस तरह से कैसे हमारी इंफॉर्मेशन स्टोर्ड है, अलग-अलग हमारे इस तरह से जेनेटिक वेरिएशंस देखने को मिल जाते हैं इंडियन पॉपुलेशंस के अंदर। अब हमारा फोकस ये था कि जो भी हमारे कंट्री के अंदर, इंडियन पॉपुलेशन के अंदर अलग-अलग तरह के इस तरह के जेनेटिक वेरिएशंस देखने को मिलते हैं, हम उनको यहाँ पे आइडेंटिफाई करें, उनको स्टडी करें एंड उनके हिसाब से फिर उनकी जो बीमारियां उनके अंतर्गत होती हैं उन बीमारियों के लिए हम प्रॉपर सोल्यूशंस लेकर आ सकते हैं। ये यहाँ पर फोकस था। और इसी वजह से यहाँ पर अगर आप नोटिस करोगे तो जैसे फॉर एग्जांपल बेंगलुरु बेस्ड जो Indian Institute of Science Centre है उसके द्वारा आईआईएससी, ठीक है ना, इसके अलावा आपके और भी हैदराबाद बेस्ड जो थे ना सेंटर फॉर cellular and molecular biology, इनके द्वारा भी यहाँ पे साथ में मिलकर ये इस प्रोजेक्ट को रन किया गया। मैं आपको एक और एग्जांपल बताता हूँ। जैसे मान लो आपके जो ट्राइबल होते हैं, तो ट्राइबल लोगों के अंदर भी ना जैसे आपकी सिकल सेल एनीमिया की बीमारी बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, जो कि अपने आप में एक जेनेटिक डिसऑर्डर है, ठीक है। तो इस तरह से हमारा ये फोकस ये था कि इस हिसाब से हमारे पास एक डेटाबेस कलेक्ट हो, उस डेटाबेस को हम एनालिसिस करें एंड उस हिसाब से हम उसको यूटिलाइज करें अलग-अलग जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनको यहाँ पर सॉल्व करने के रिगार्डिंग। तो आपका जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट इसी को बोलते हैं, जिसके अंदर हमें फोकस ये था कि हम 10,000 जीनोम प्रोजेक्ट्स को यहाँ पे हम वर्क करें, जिसको डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी ने यहाँ पे रन किया था। 10,000 जीनोम्स को यहाँ पे सीक्वेंस किया गया, उनके वेरिएशंस यहाँ पे देखे गए कि उनके अंदर ये सारे जो पैटर्न्स वगैरह होते हैं वो क्या होते हैं, ए टी जी सी जी के, एडेनाइन, थाइमाइन, साइटोसाइन और गुआनाइन के, उसके हिसाब से हमने फोकस किया इस सभी चीज़ों के ऊपर, ठीक है ना। तो ये पूरा प्रोसेस दिया हुआ है कि पहले इस तरह से हमने मॉलिक्यूलर सीजर्स के माध्यम से शुरुआत करी, फिर डीएनए की बार कोडिंग हुई, उनको अलग-अलग कैटेगरीज में यहाँ पे डिवाइड किया गया, उनको कोड किया गया एंड फिर उनको सीक्वेंस किया गया। बेसिकली ये बताया गया कि अलग-अलग बैक्टीरिया के साथ उनका क्या यहाँ पे लिंकेज है एंड अकॉर्डिंगली फिर उस डेटा को एनालिसिस किया गया। इसके माध्यम से ना जो भी आपके फिजिकल ट्रेट्स होते हैं उनको यहाँ पे इंडिविजुअल्स के मैप किया गया, फिर जिसको हम यूज़ करेंगे आपके डिजीज मैपिंग के लिए एंड उनके लिए फिर कहीं ना कहीं हम पर्सनलाइज्ड मेडिसिन वो यहाँ पर बना सकते हैं, या फिर आपकी जो थेरेपी होती है वो काफ़ी टारगेटेड ड्रग थेरेपी हो सकती है। तो ये कुछ फोकस था 10,000 जीनोम प्रोजेक्ट्स का, जिसके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पे पता होनी चाहिए। तो दोस्तों ये थी आज की डिस्कशन। आज की डिस्कशन के बेसिस के ऊपर कुछ मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, जिनका मुझे आप नीचे कमेंट्स में आंसर बताओगे इनमें से कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। कल जो मैंने आपको होमवर्क दिया था उसका मैं आंसर बता देता हूँ। जब मैं बात करता हूँ इंडिया हाउस की, तो दरअसल में ये किसके द्वारा स्टैब्लिश किया गया था, ये आपका श्यामजी कृष्ण वर्मा जी के द्वारा स्टैब्लिश किया गया था इन 1905। तो पहला स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट हो जाएगा। शॉर्ट सर्विस कमीशन की बात करें तो टेम्परेरी सर्विस अरेंजमेंट होता है, yes that is correct. Third statement की बात करें project on anaemia control under mission Utkarsh, यहाँ पर हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर नहीं, यहाँ पर आपकी ministry of women and child development और साथ ही साथ आपकी जो आयुष मिनिस्ट्री होती है ये देखने को मिलती है, तो इसलिए थर्ड स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट है। आज का होमवर्क आपका एमसीक्यूज का रहेगा, एक यूपीएससी का 2021 का क्वेश्चन है with regards to Indian economy, कोशिश कीजिएगा, इजी क्वेश्चन है, आराम से कर लोगे। दूसरा आपका होमवर्क रहेगा विद रिगार्ड्स टू आपका पॉलिटी का, ठीक है ना, राज्यसभा के रिगार्डिंग आजकल बड़ा डिस्कशन चल रहा है, तो एक बार कोशिश करना, इसके कुछ एडिशनल पॉइंट्स भी मैं कल आपके साथ डिस्कस कर ही लूंगा। बाकी जो कल होमवर्क दिया था विद रिगार्ड्स टू आपका ग्राम्स के वगैरह के या पल्सेस के रिगार्डिंग था, पहला कह रहा है कि ब्लैक, ब्लैक ग्राम को आप खरीफ एज वेल एज आपका रबी क्रॉप दोनों की तरह ग्रो कर सकते हो। आंसर इज यस, ठीक है। कुछ ऐसे होते हैं आपके जो अलग-अलग सीजन्स के अंदर कल्टीवेट किए जा सकते हैं, तो black gram is one of those. दूसरा स्टेटमेंट देखो, दूसरा कह रहा है कि ग्रीन ग्राम एक्चुअल में जितनी हमारी पल्सेस की प्रोडक्शन है उसका आधा कंट्रीब्यूट करता है। देखो मुझे पता है it is difficult to know these kind of डेटाबेस। पर आप खुद सोचो, क्या आपको लगता है हमारे यहाँ तो बहुत अलग-अलग तरह की दालें हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आपकी तूर दाल है, आपकी मूंग दाल है, आपके लेंटिल्स हैं, उड़द की दाल है। ऐसे आपको लगता है कि जब इतनी सारी हम दालें प्रोड्यूस करते हैं, उसके अलावा भी और बहुत सारी दालें हैं, तो एक ही जो ग्रीन ग्राम है उसी का ही 50% कंट्रीब्यूशन होगा? ये अपने आप में खुद लॉजिक नहीं लगता है कि ये सही होना नहीं चाहिए। ठीक है, डेटा मुझे पता है हर चीज़ का आप याद नहीं रख सकते, but this logically seems incorrect. Third statement की बात करें, वो कह रहा है पिछले तीन डेकेड्स यानी कि तीस साल के अंदर लगभग आपकी जो खरीफ की प्रोडक्शन बढ़ी है और रबी की कम, कम हुई है। ऐसा कुछ नहीं है, चाहे आप खरीफ की बात करो आप रबी की बात करो, दोनों के अंदर हमें पल्सेस के अंदर इंक्रीज ही देखने को मिला है। तो तीसरा भी आपका इनकरेक्ट हो जाएगा। तो सिर्फ करेक्ट कौन सा है, ऑप्शन ए वन ओनली। दूसरा मैंने आपको होमवर्क दिया था प्लांट एंड एनिमल सेल के बीच के अंतर के बारे में। देखो आप लोगों ने ना अपनी बायोलॉजी की बुक्स के अंदर या फिर अगर आप नाइन टेंथ पढ़ के आए हो, मतलब ऑब्वियसली पढ़ के ही आए हो, ठीक है, तो एनिमल और प्लांट सेल के बीच में आपने अंतर पढ़ा होगा। जब हम बात करते हैं सेल वॉल की, तो सेल वॉल एनिमल के अंदर, एनिमल सेल के अंदर एब्सेंट होती है, जबकि वो प्रेजेंट रहती है आपके प्लांट सेल के अंदर। ठीक है, प्लाज्मा आपके जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन्स की बात करूं, हालांकि ये जो आपका होता है ना, यहाँ पर ये चीज़ गड़बड़ है, क्योंकि प्लाज्मा मेम्ब्रेन आपके दोनों में आपको अवेलेबल देखने को मिल जाएगी, तो उस हिसाब से आप बाकी नोटिस कर पाओगे। ठीक है, बाकी जो मैच्योर प्लांट सेल होता है वहाँ पर आपको एक बड़ा वैक्यूल देखने को मिल जाता है, एनिमल सेल के अंदर बहुत छोटे छोटे आपको वैक्यूल्स देखने को मिलते हैं। तो ये जो काफ़ी इजी क्वेश्चन था, अगर आपको लॉजिक क्लियर होता है तो बिल्कुल पहला स्टेटमेंट ठीक है कि हाँ सेल वॉल होती है प्लांट सेल के अंदर, एनिमल्स के अंदर नहीं होती एनिमल सेल के अंदर, पर सेकंड आपका गलत है क्योंकि दोनों के अंदर आपको प्लाज्मा मेम्ब्रेन देखने को मिल जाएगी। ठीक है, तीसरा बिल्कुल करेक्ट है, तो इसका आंसर बनेगा option number C one and three. तो दोस्तों ये थी आज की डिस्कशन। अगर आपको इसकी PDF चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल PW OnlyIAS Official पर जाके इसकी PDF Download कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। सो इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Thank you very much for the discussion.